सब्सक्राइब करिए स्री होमयो यूटूब चैनल और पेल आइकोन दबा कर सभी लेटिस्ट अपडेट सबसे पहले पाईए हेलो फ्रेंड्स माइसर ब्रोक्टर सत्या और श्री होमयो के इस नए वीडियो में मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज हम आप से डिसकस करने वाले हैं बहुत सारी लोग मुझसे क्वेशन भूसते हैं 30 मतलब क्या होता है, CH माने क्या होता है, M मतलब क्या होता है, हम 1M की मेडिसिन कैसे पहचाने, 1000 मीन्स क्या होता है तो इन सभी क्वेश के रिप्लाइ के लिए मैं आज ये वीडियो आपके लिए बना रही हूँ जिसमें मैं आपको जानकारी दूँगी कि आप कैसे पहचाने कौन सी मेडिसिन की कितनी पावर है, कैसे आप उसको समझ सकते हैं, तो वीडियो को अन्ते तक जरूर देखेगा ताकि आपको प्रॉपर इंफॉर्मिशन मिल सकें. क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परिशान हैं, तो समय गवाएं बिना पेश्ट होमेफ़िक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्स्राइब करें और पेल आइकॉन दबाएं. वीडियो स्टाट करने से पहले मैं आप सभी लोगों से कहना चाहूंगी जो भी मेरे चैनल शी होमे पर पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्स्क्राइब कर ले, बैल आइकॉन को टैप कर ले ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सकें जब भी मैं कोई भी नया वीडियो लेकर आती हूं, तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं, हम आज आप से बात करने वाले हैं कि कैसे पहचानते हैं आप किसी भी मैडिसिन की पावर को, यानि उसकी पोटैंसी को, होम्योपैथी में पावर को हम पोटैंसी बोलते हैं, पावर इस इक्वल टू पोटैंसी, यानि उस दवा की क्या drug strength है क्या उसकी अंदर सकती है इस बात को हम potency बोलेंगे अब बात कर लेते हैं क्या होती है potency यह देखिए यह जो Q है इससे पहले मैंने बताया क्यों क्या होता है क्यों होता है mother tinger यानि crude form तो उसके बारे मैं already वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ आप लोग चेक कर लीजेगा क्यों होता है crude form यानि इसी से सारी दवाईयों का formation होता है अब प्रिपेर करते हैं हम सारी दवाईयों क्यों से crude form यह क्यों लिखा इंडिकेट करता है mother tinger को अब आगे बढ़े इसके बास सबसे स्टार्ट होती lower potency lower potency आपकी स्टार्ट होती यह होगी 3x यह x है decimal potency होती है और x से इसको denote किया जाता है यानि जितनी solid potency होती टाबले potency decimal scale solid potency x से लिखा रहता है x माने tablet ठीक इस तरह से आप समझ लीजिए next अब हम बात करते हैं सबसे minimum potency होती है आपकी 30 potency तो जैसे नाम लिखा हुआता है जैसे यह tellurium लिखा है ऐसे other medicine CPI, silesia, antim crude, arsenic कुछ भी लिखा हो सकता है नीजे 30 30 denote कर रहा है उसके power को कि कितनी इसकी drug strength है कितनी इसके अंदर की power 30 यह 30 भी सेम है अगर आपने कोई other company के medicine खरीदे और उसमें लिखा है यह देखे यह दूसरी medicine काली by chrome इसमें लिखा हुआ नीजे 30 CH लेकिन यह जो power है medicine अलग लग है लेकिन यह जो power 30 नीजे जो लिखा हुआ यही इसकी सेम power 30 CH यानि CH आगे लिखा हो या ना लिखा हो दोनों का मतलब सेम है दोनों की power 30 है देख लीजे आप यह CH लिखा हुआ है और यह बिना कुछ लि 30 है यह दिखिए यह मेरे पास जो medicine है उसके आगे सिर्फ C लिखा हुआ है तो चाहे C लिखा हो चाहे CH लिखा हो चाहे कुछ ना लिखा हो यदि आगे 30 लिखा है यह medicine का power 30 है अब हमारे पास एक और medicine है यह देखिए 200 CH अगर यहां पर 200 लिखा हो CH लिखा हो यह सिर्फ C हो इसका मतलब इस medicine का power आपका 200 है यह medicine का power denote कर रहा है कि 200 potency 200 सक्ति की medicine है आगे बढ़ते हैं lycopodium 1000 CH lycopodium 1000 CH का मतलब है जैसे आपने कभी मुझसे बात की मैंने आपको recommend किया lycopodium 1 M ले लीजे तो lycopodium 1000 CH का अर्थ हुआ lycopodium 1 M लेना है आपको यह देख लीजे इन्होंने direct लिख दिया है silesia 1 M ठीक है तो यह चाहे 1000 CH तोड़कर लिखते हैं चाहें आप direct 1 M लिख दें इसका अर्थ सेम है यानि कि यह सिर्फ आपके नंबर से मतलब रखता है कि अगर 30 आगे लिखा ह हुआ है और C लिखा है CH लिखा या कुछ नहीं लिखा है तब भी 30 की ही medicine होगी कि को यह medicine का power increasing करम में मैंने आपको बता है कि आपका mother tincture से सुरू होगा तो इसके बाद X आएंगी फिर उसके बाद 30 आएगा फिर 200 आएगा फिर 1000 आता है फिर LM potency CM potency इस तरह से आपका आग आपको कैसे लेनी है आपको आपको यह दोस्तों वीडियो पसंद आयोगा प्लिस वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लिस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ अपने social media accounts पे चानल पे नए है तो श्रीव में चान सब्सक्राइब कर लें बाल आइको आपको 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 आपक